आपके पास oppo k12 है, k12x है या फिर k12 pro है, तो उसके अंदर message notification की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो message notification की सेटिंग करने के लिए सबसे पहले तो मैसेज पे जाओगे और यहाँ पर आपको मेन का आइकन दिखेगा, इस पर आपको टैप कर लेना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको दिख जाता है मैसेज सेटिंग्स, इस पर जाएंगे और यहाँ पर आपका जनरल का ऑप्शन आएगा, जनरल पे टैप कर लेना होता है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको दिख जाएगा नोटिफिकेशंस, इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है। अगर आप इसको डिजेबल कर देते हो तो सारे के सारे ऑप्शन आपके फ़ोन से डिजेबल हो जाते हैं। तो आपको करना कुछ नहीं है, सिर्फ इसको ऑन करके रखना है। बाकी यहाँ पर आपको दिख जाता है लॉक स्क्रीन पे आप किसी भी मैसेज को शो करना चाहते हो तो इस पर कर लेंगे। बाकी ये सारे मैसेज के लिए होता है, जैसे कि यहाँ पर आप जाएंगे तो इनकमिंग मैसेज है, बैकग्राउंड मैसेज है या फिर अदर नोटिफिकेशन है, ठीक है। तो इन सब के लिए काम करता है ये सारे, जैसे कि बैजेस है, डॉट है, बाकी बबल्स है, तो ये सब पे लग जाता है। बाकी रही बात इनकमिंग मैसेज पे करना है तो यहाँ पर आप जाएंगे, अगर यहाँ पर आपको दिख जाता है सेट साइलेंट, अगर आप इसको इनेबल कर देते हो तो कोई भी मैसेज आपके फ़ोन में आता है तो उसका साउंड कुछ भी नहीं होता। तो यहाँ से आपको इसको बंद करना है। लॉक स्क्रीन से आपका किसी मैसेज को हाइड करना है तो इसको कर देंगे चेक मार्क, तो यहाँ से आपका हाइड हो जाएगा। बाकी ये बैनर होता है तो बैनर मतलब कि कोई नोटिफिकेशन आता है यहाँ पर आपका बैनर बन जाता है। बाकी hide notification detail on lock screen, इसको इनेबल करके रखना है कि अगर कोई भी मैसेज आपका लॉक स्क्रीन पे आता है तो आपका लॉक स्क्रीन से पूरा डिटेल्स नहीं शो करेगा। अगर इसको आप बंद कर दोगे तो यहाँ से आपका हट जाता है, ठीक है। बाकी यहाँ पर आपका रिंगटोन है तो रिंगटोन आपको जो भी लगाना है यहाँ से जाके सेट कर लेंगे, रिंगटोन वाला जो भी लगाना है। बाकी अगर आपने डाउनलोड कर रखा होगा तो यहाँ पर आपका शो कर जाएगा, डाउनलोड वाला भी रिंगटोन लगा सकते हो। लगाने के बाद करना है बैक, यहाँ पर आपका वाइब्रेशन होता है कि जब भी इनकमिंग कॉल आए तो आपके फ़ोन में वाइब्रेशन हो तो इसको इनेबल कर देंगे। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में कर लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।